बीती राज जहासी कानपूर हाईवे पर भी सड़ सड़क खासा हुआ आपको दिखाना चाहेंगे कि जहासी कानपूर हाईवे पारिच्छा पुल का ये मामला है इस तरफ देख सकते हैं किस तरह से ट्रक है जो DCM ट्रक ने आगे जा रही इयोन को टककर मारी थी जिसमें चार लोगों की जिन्दा जलकर मौत हो गई दिख सकते हैं अभी भी आग लगी हुई है दिखा सकते हैं आग की लपटें देख सकते हैं ट्रक के नीचे किस प्रकार से आग की लपटें जो सुलग रही हैं अभी भी कह सकते हैं कि आग इसमें भरपूर लग रही है इसके बाद आ इयोन गाड़ी में टक्कर मार दी तो उसमें जो चाल लोग सबार थे दूले समेथ उनकी चाल लोग की मौत हो गई आपको बता दें कि एरच के बिलाटी के रहने बाले थे और वहां जहासी के पास एक गाउं में उनकी बराद गई थी उससे रात में यह जा रहे थे वहां से धाई बजे के लगबग का यह मामदा है पूरा आपको हम दिखाना चाहेंगे कि किस तरह से आग लगी है ट्रक जैसे ही ट्रक में आग लगी ट्रक में आग लगने के बाद फिर इयोन कार में आग लग जाती है और जिस तरह से इयोन कार के परखच्चे उड़ जाते हैं में बड़ा हासा हुआ है मुख मंत्री ने भी इस पर संबेदना जताई है कुछ देर पहले हमारे संबादाता से गरोठा विधायक जबालाल राजपूत ने बात की थी उन्होंने कहा था कि परिजनों को मुआबजा दिला जाएगा मुख मंत्री से हम बात कर रहे हैं उसके ब पास यह हासा हुआ है आगे यह उनकार जा रही थी पीशे DCM अभी भी इसमें आग की लपते हैं उन लपतों को बुझाने के लिए फायर विगेट की गाड़ियां यहां पर अभी आई हैं क्योंकि आग लगातार धदक रही है और फायर विगेट कर्मी इसको बुझाने के लिए यहां पहुंचे हैं क्योंकि रात में पूरी तरह से आग नहीं चल पाई थी और कहीं बड़ा हास्सा ना हो जाए उस हास्से के चलते अभी आप देख सकते हैं यह फायर कर्मी यहां पर पहुंचे हैं फायर सर्विस की गाड़ी पहुंची है और इनको जो आग धदक रही है उसको बिजहाने का प्रियास कर रही है मौके पर देख सकते हैं आपको हम टाइम समाचार के माध्यम से एस कुरूजर प्रस्वीर देखा रहे हैं कि अभी भी ट्रेक में आग लगी थी उसको बजाने से दुबारा से फायर कर्मी यहां पर पहुंचे हैं क्योंकि हास पारिच्छा पावर प्लांट का मैंगेट है ठीक उसके ऊपर यहां पर यहां पर यह फुल है फुल के पास से जो हुआ है हासा उसके हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं और बता रहे हैं कि चार लोगों की दर्दनाक मौत कैसे हुई थी यहां इसी जगाए पर जो यह उन पासावार थे उनको जैसे तैसे निकाला गया इसके बास से फिर भीस रहा, जो ब्लाश्ट हो जाता है, ब्लाश्ट के चलते चार लोग जुलस जाते हैं, उनकी मौके पर जिल कर मौत हो जाती है, उसके बास से लगातार यह सोक के माहौल बना हुआ है पूरे जहांसी में ऐ कर सामने आई है उस्त पिंद्रियादाव टाइम समाचार जहासी